मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन क्यारिटर जिसका नाम है जून इसको हम देख सकते हैं जून एक स्कूल में जीम टीचर है या फर्स सीन में वो स्टूडन्स को स्विमिंग करना सिखा रहा है इसी सीन से हमें ये भी पता चलता है कि उसकी स्कूल की बहुत सारी लड़क उसे फिर जून बचाता है उसे ये बहुत ही अच्छा लगता है इसके बाद नेकसिन में हमें जून की वाइफ दिखाई जाती है वो प्रिगनेंट है और नए घर में अभी मूविन कर चुके है एक दिन जून सबको टॉजबॉल सिखा रहा था इसी प्लेगराउन पर इस एक उसे क्याच करना चाहती थी क्या तुम डरती नहीं तुम्हारे finger से एकला fracture हो जाएंगी यंग बोलती है मैं किसी भी चीज से नहीं डरती है वो जून से बुच्छती है तुम कीश चीज से डरते हो और उसे गले लगा लेती है वो फिर अब वहाँ से चला जाताो है नेकसिन में हम देखते हैं कि जुन अपनी वाइफ के साथ फैमिली डिनर पर आया हुआ है ये उसकी वाइफ की फैमिली के साथ डिनर है इनकी कन्वरसेशन से हमें पता चलता है जुन का नया घर भी उसके फादर-in-law नहीं उन्हें गिफ्ट किया था इस डिनर पर हम उसे अन साथ पसं है जुन कहता है अगर तुम्हें खेलना है तो तुम्हें फिमली टीम में डाल सकता हो इसके बार नेकसिन में हम डिरेक्ट ली देख सकते हैं कि जुन रगबी खे़ रहा है उसे करने के लिए यंग वहाँ आई हुई हूई है उसे फिम мы टीम में नहीं जाना था उ यंग जून के साथ ही आई हुई थी, गेम खतम होने के बाद वो थोड़ी दिर में गाड़ी में ही सो गए, जून अब उसे ट्रॉक करने वाला है, यंग का सीट बेल बानने के लिए उसका पास गया, यंग जगी हुई थी, उसने कहा अगर तुमें मुझे किस करना है तो तु यंग की हैर क्लिप वहाँ उसे मिली, ये क्लिप उसने अपने कपड़ों में ही रख दी थी, उसे वाशिंग के लिए दे दिया, उसे बार में याद आया कि उसकी वाइफ ने कपड़े वाश कर डाले होंगे, वो स्पीन को ढून रहा था, पर उसकी वाइफ ने ओल्रेटी स ढून लिया था, उसके हेर्स में एक लिप थी, वाइफ को लगा कि ये पीन जुन ने उसकी को गिफ्ट देने के लिए लाई हुई थी, ये कलिप देखकर वो बहुत ही खुश होती है, रात में हम देखते हैं, जुन और उसकी वाइफ जब इंटिमेड होते हैं, तो भी भी जुन यंग के बारे में ही सोच रहा था, एक दिन जुन को स्कूल में लेट हो गया, और बाहर बारी स्टार्ट हो गई थी, वो ज़रा बाहर निकला, तो वहाँ यंग भी थी, उससे कहती है, एक बार बारिश खतम हो जाए, उसके बाद मैं चली जाओंगे, जुन और यंग फिर बारिश खतम होने का वेट करते हैं, जुन लोटिस करता है, कि यंग यहाँ भी स्टॉबरी मिल्की पी रही है, और उससे पूछता है, कि तुम हमेशा स्टॉबरी मिल्की क्यों पीती रहती हो, यंग कहती है, जब मुझे एक फ्लेवर पसन आता है, तो उसे मैं हमेशा कंटिनू करती हूँ, इस सिंसे हम देख सकते हैं, यंग को एक चीज़ पसन आ गए, तो उससे वो अपसेस्ट हो जाती है, यंग को थन लग रहे थी, तो जुन अपना जैकेट उसे ओफर करता है, अंदर जाकर यंग ये जैकेट पहनने का ट्रैक करती है, पर इसकी चेन उस उसने जुन को गले लगा लिया, इसके बाद वो किस करने लग गया, अचानक से गाट की आवाज उने आए, वो सब क्लास्रूम से चेक कर रहा था, ये दोनों वही छुप गया, यंग कुछ आवाज ना करे, इसलिए जुन ने उसका मूँ बन कर दिया, यंग का दम घुट गाट चले जाने के बाद, जुन ने जब यंग को देखा, तो वो बेहुश थी, जुन बहुत ही डर गया, उसने यंग को उठाने की कोशिश के, पर वो उठने रही थी, बहुत देर हो चुकी थी, और जनरली जुन घर भूच जाता था, तो उसकी वाइफ उसे देखने के गाट के साथ वो उसे ठुन रही थी, तो जुन भी बाहर निकलाया, वो कुछ कर नहीं पाया, और यंग को वैसे ही छोड़कर घर चला गया, रात में एक्स्कूल लेकर, वो यंग को फिर से ठुनने के लिए पहुचता है, यहाँ पर यंग उसे नहीं दिखती, वाओ, उसक पुछती है कि तुम कहा चले गई थे, जुन कहता है, तुम्हें देखने के लिए मैं वापस आया था, पर तुम वहाँ से चली गई थे, उससे रिक्वेस्ट करता है, हमारे बीच जो भी हुआ, प्लिस हमारे बीच ही उसे रहने तो, किसी को भी बता नहीं चलना चाहिए, यंग भी इसके लिए मान जाती है, जो भी सब जुन और यंग के बीच में हुआ था, तो ये सब यंग स्कूल के ब्लॉग में लिख डालती है, स्कूल की सब लटकिया देखकर हस रही थी, और टीचर को भी पता चल गया, प्रिंसिपल ने यंग को मिलने के लिए बुला है, उसे पूछा कि तुमने ये सब क्यों लिखा, कि तुम्हेरे साथ सचूल में ऐसा कुछ हुआ था, यंग जुन को ट्रवल में नहीं लाना चाहती, इसलिए कहती हैं कि ये सब इमेजनरी था, बहुत सारे टीचर्स ने जुन और यंग को एक साथ देखा है, प्रिंसिपल को पात जुन यंग को इगनोर करना स्टार्ट करता है, उसके सब मैसेजेज वो इगनोर करता है, एक बार वो अपने फ्रेंड को कहता है, ये मुझे मेरी जॉब पसंद नहीं आती है, जैसे हमें जुन का पैगराउन पता है, को एक रगभी प्लेयर था, उसे उसमें ही करियर क करना था, उसका फ्रेंड उससे समझाता है, कि तुम्हारी वाइफ वो प्रेंट है, तुम अपना जॉब नहीं छोड़ सकते है, फ्रेंड की बातों से हमें ये भी पता चलता है, कि जुन की वाइफ प्रेंड हो गई थी, इसलिए उन्होंने शादी की है, जुन के बारे में ये बहुत important information बन जाती है, वो रगभी प्लेयर बनना चाता था, उसकी girlfriend pregnant हो गई, तो उससे उससे शादी करनी पड़े, एक stable job लेना पड़ा, वो अपनी life से खुश नहीं है, राप में यंग जुन के घर पर भी call करती है, उससे कहती है, कि मैं तुम्हें miss करती हूँ, जुन उन्हें money problem थी, पर ये सब यंग ने sponsor किया है, यंग अभी भी जुन के घर में ही है, वाइफ कहती है, तुम्हेरे students कितने अच्छे है, कितना अच्छा है गिफ्ट है, वाइफ ने यंग को डिनर के लिए invite कर लिया है, वाइफ जुन से कहती है, यंग के parents आज घर पर नहीं ह तो हमारे साथ ही वो आज रात रहीगी, जुन इसके लिए कुछ कहे भी नहीं पाता, डिनर टेवल के नीचे से यंग जुन के साथ flirt करती है, आप में जुन और उसकी वाइफ बात करते है, जुन की वाइफ यंग को पढ़ाने वाली है, यंग बहुत ही रीच है, तो उन्हे कमरे में आ गए, उसे बाहर लेकर गए, उसके साथ वो इंटिमेट होना चाहती थी, जुन इसके लिए मना करता है, पर वो मानती नहीं, जुन कुछ भी ट्राय करे, पर यंग उसका पीछा नहीं छोटने वाली, एक दिन वो स्कूल की लड़कियों को CPR सिखा रहा था, यंग फिर इस लड़की को हस्पिटल में एडमिट करते है, जुन और उसकी फ्रेंड, जिसका नाम ही यून, ये दोनों फिर बात करते है, जुन को लगता है कि यंग नहीं किया था, फ्रेंड फिर समझ आती है कि जुन और यंग में कुछ ना कुछ तो है, जुन बहुत सैड था, तो अपने फ्रेंड के साथ ड्रिंक करने के लिए वो बाहर चला गया, रात में वो चल भी नहीं सकता था, तो जुन उसके खर उसे छोड़ने के लिए आई, ये सब देखकर जुन की फ्रेंड पर वाइव गुसा होगे, एक्चुल में जुन और उसकी फ्रेंड पहले रिले इसे वो देखना चाहती है, वाइव पहले मना करती है, पर उसे देखने के लिए दे देती है, यंग उससे पुछती है कि तुम जुन से कितना पैर करती हो, क्या तुम उसके लिए अपना खुद का पैर तोड़ कर दे सकती हो, यहाँ पर यंग के हाथ में एक कटर है, क्या उंगली तुम तोड़ सकती हो इस सब conversation से wife uncomfortable होती है एक लास वो यही खतम कर डालती है यंग उससे कहती है मैं थोड़ी देर यही wait करती हो जुन जब घर पर आएगा तुसे मिलकर वो जाना चाहती है यह सब देख कर अब wife को लगता है कि यह ज़रा serious matter है एक दिन जुन स्कूल में यंग से बात करता है कहता है मेरी wife पर में cheat नहीं कर सकता अब यह सब वो burn करना चाहता है यंग कहती है कि तुम डरो मत उससे कुछ भी पता नहीं चलेगा जुन फिर भी मान निरा यंग उससे फिर blackmail करती है कहती है अगर तुम मुझसे नहीं मिलना चाहते है तुसे पता चले या ना चले इससे क्या फरक पड़ेगा यानि कि इंडायकली उससे कहती है कि वो उसकी wife को बता देगी जुन strongly चाहता है कि यह सब burn हो जाए वो स्कूल छोड़कर freelancing coach भी burn सकता है इन सब चीज़ों के बारे में अपनी wife को गहता है उसकी wife उसे समझाती है कहती है अगर तुम freelancing job करोगे तो सही से earning नहीं होगी हमारी family के लिए हमें एक steady income चाहिए उससे कहती है कि तुम अपनी job नहीं छोड़ सकते है एक दिन young फिर से coaching के लिए जुन की wife के पास आई है wife non-wage cook कर रही थी है इसके smell से young irritated होके और उसने उल्टी कर दी wife से कहती है कि मैं pregnant हूँ इसे wife को बहुत शौक लगता है उसे पहले ही जुन और young पर शक था रात में वो जुन का पीछा कर दी है जुन young के building में ही पहुच गया उसे फिर confirm हो जाता है कि young जुन की वज़े से ही pregnant है जुन young को समझाने के लिए गया था उससे कहता है प्लीज मुझे माफ कर दो मेरी wife को मैं नहीं छोड़ सकता young जुन से कहती है अगर तुमारी wife नहीं होती तो कितना अच्छा होता next day young जुन के wife के साथ उनकी wedding photos देख रही थे wife से कहती है तुमारी ये ring मुझे हद कड़ियों की तरह लगती है इन photo में भी जुन को किसी की प्यार की जुरुत है इस तरह से वो लग रहा है young ने wife को ए परसनली कहा था wife भी चीट गये उसने कहा जुन सिर्फ तुमें use कर रहा है तुम दोनों की बीच एक real relationship नहीं है तो तुमें use करेगा और उसके बाद छोड़ भी देगा young कुछ बोल पाए इसके पहले उसे चक्कर आगे actual में जुन की wife ने उसके drink में कुछ मिला कर उसे बहोश कर दिया उसने फिर जुन की friend को call लगया उसे कहा कि तुम जुन से बहुत प्यार करती थी उसका और मेरा future इसा ही हो इसलिए मैं सब करना चाहती हो उसे जुन के friend से help चाहिए ये दोनों फिर young को doctor के पास लेकर आती है उसका वो illegal abortion करवाने वाली है doctor young को check करते और कहते है young pregnant नहीं है वो तो कभी किसी के साथ intimate भी नहीं हुई है ये सुन कर जुन की wife को shock लगता है young सब कुछ imagine कर रही थी wife फिर young को फिर से घर लेकर आती है young को जब होश आता है तो कहती है कि मुझे बहुत बुरा सपना आया वो अपने पेट को देखती है उसे लगता है कि उसके imaginary baby का abortion हो चुका है वो बहुत disturb हो जाती है वो फिर wife को मारने लगती है एक दुसरे को मार ही रही थी तब ही जून वहाँ पहुच गया इनकी fight उसने रोकी इस fight की वज़े से young की wife का water broke हुआ उसे वो जल्दी से hospital ले जाता है यह delivery premature थी पर baby की health को कोई भी problem नहीं आया एकसर में हम देख सकते है कि जून की friend young को घर छोड़ने के लिए जा रही थी young उसे कहती है मुझे बहुत बुरा सपना आया था इस सपने में तुम भी थी young के पास एक cutter था इस cutter से ही जून की friend को उसने मार डाला एकसर होस्पिटल में आकर वो जून का baby अपने साथ लेकर चली गई जून और उसकी wife को जब यह पता चला तो बहुत disturb हो गए सब जगा ठूडने लग गए wife को फिर young का call आता है वो कहती कि baby उसके पास है और wife से वो अकेले ही मिलना चाती है जून को बता कर wife जल्दी से वहाँ से चली जाती है जून भी पीछे से उसका पीछा कर रहा था young अपनी building की water tank के पास थी wife आकर उससे पुछती है कि मेरा baby कहा है young उससे यह थी है जितना प्यार में जून को कर सकती हो उतना तुम कभी भी नहीं कर सकती है उससे point out करती है जून का बेबी इस water tank में है बेबी को ढूणने के लिए wife इस water tank में जम करती है वो जब देखती है तो water tank में एक डॉल थी है young बाहर से wife को अंदर ही बन कर देती है wife को drown करने के उसमें पानी भी start कर दिया थोड़ी दिर में जून young की building में भोजा young के घर में उसका बेबी उससे मिल गया वो फिर अपनी wife को ढूणने के लिए young के पास आया young उससे समझा थी है कि मैं उससे अच्छी wife बन सकती हो जून मानता नहीं young फिर जून की wife कहा है वो उससे बता देती है जून जाकर अपनी wife को बचा लेता है जून ने young को choose नहीं किया या वो bear नहीं कर पाये अब वो suicide करने वाली थी वो terrace की age पर खड़ी है ये जून ने देखा जून उससे कहता है please नीचे उतर जाओ इस बारे में हम बात कर सकते है young सुनती नहीं और jam मारती है जून जल्दी से उसका हाथ पकड़ लेता है कहता है कि जल्दी से उपर आजाओ young उपर आने का try नहीं कर रही कहती है ये जब तु मेरे साथ है तुमारा भी दिल धड़क रहा था उसे बुछती है कि हमारे बीच की relationship आखिर क्या थी वो अब जीना नहीं चाती है स्लोली स्लोली जून का भी हाथ सटकता जाता है young नीचे गिर कर मर जाती है जून अपनी वाइफ को कह रहा था young को बचाने के लिए उसके वो help करे पर wife नहीं मानी अब हम देखते जून उसकी wife और उसका baby यह सब एक साथ तो रहते है पर जून बहुत ही दुखी है वो young को याद करकर बहुत रोता है movie के last scene में हम देख सकते कि हमेशा जून भी young को देखता रहता था वो सिर्व young की नहीं थी तो जून से अपसेश थे उसने जब young के साथ relationship स्टार्ट किये तो बहुत गलत किया वो अपनी wife पर cheat नहीं करना चाहता था young को उसने ये सब समझाने की कोशिश की पर तब तक देर हो चुकी थे young उससे अपसेश थे उसका obsession बढ़ता चला गया और उसका अंध बहुत बुरा हुआ finally उनकी गलती की सजा एक दूसरे को भुगत नहीं पड़ी आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं